हेलो एव्रिवण वेल्कम टू हांवर क कर्नर, आसका जो मारा टोपिक है वह है शब्द और वाक्य, शब्द वर्णों के में से शब्द बनता है, हमारी औ से लिक्र ग्याग यानी तक हमारी सारे वर्ण होते हैं, जब हम इन वर्णों को मिला देते हैं, तो शब्द बनता है जैसे गी जमाला जमास तो क्या बना गिलास यहाँ पर ध्यान रखे जब हम वर्णों से शब्द बनाते हैं तो उस शब्द का कुछ अर्थ निकलना चाहिए जैसे गलास शब्द का अर्थ होता है पानी पीने का बरतन अगर उस शब्द का कोई अर्थ नहीं निकलता है तो उसको हम शब्द नहीं कहेंगे जैसे अगर गलास को मैं इस तरह से लिखूं ला जमास जमागी लास गी कोई शब्द नहीं है क्योंकि इसका कोई भी अर्थ नह निकलता है आईए कुछ उधारन द्वारा समझते हैं जैसे लाताब और तालाब दोनों में कौन सा सही होगा तालाब ऐसे ही मकन और नमक भी कौन सा सही होगा हमारा नमक इसका मतलब हम शब्द उसी को कहेंगे जिसका कुछ अर्थ निकलता हो तो वर्णों के मिल से बना हमारा शब्द और शब्द मुसी को कहेंगे जिसका अर्थ निकलता हो आईए अब हम देखते हैं वाक्य शब्दों के सही मिल से वाक्य बनता है वर्णों से हमारे बने शब्द और शब्दों के सही मिल से बना वाक्य दियान रखे वाक्यम उसी को कहेंगे जहां पर शब्द सही करम में लगे हो आईए इस एक्जाम्पल के दुआरा देखते हैं यहां पर मैंने कोई शब्द लिखे हैं जैसे दोड़ता, राम, है, तेज और मैंने इनसे एक वाक्य बनाया राम दोड़ता है तेज लेकिन क्या यह सही वाक्य है? नहीं क्योंकि यहां पर जो शब्द है उनका करम गलत तरीके से लगा हुआ है तो सही वाक्य क्या होगा हमारा? राम, तेज, दोड़ता है यह बिल्कु सही वाक्य है क्योंकि शारिस शब्द एक करम में लगे हुए है आईए अब कुछ और एक्जाम्पल दोरा समझते हैं जैसे खर्गोस दोड़ता है तेज क्या ये सही वाक्या है? नहीं क्योंकि ये सही करम में नहीं लगे है खर्गोस तेज दोड़ता है ये सही वाक्या है क्योंकि यहां पर सारी शब्द सही करम में लगे हुए है ऐसे ही दोस्त मेरे नाम का है सुनिल यह एक गलत वाक्या है क्योंकि यहां पर शब्दों का करम जो है वो सही नहीं है तो सब्दों का सही करम क्या होगा मेरे दोस्त का नाम सुनिल है ये एक वाक्य है क्योंकि यहाँ पर सारे शब्द एक सही कर्म में लगे हुए है तो वर्णों से हमारा बना शब्द और शब्दों से हमारे बने वाक्य है